आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान और अलग तरीके से मटन की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगा। इसके लिए हमने 750 ग्राम मटन ली है। तो मटन को हमने अच्छे से तीन से चार बार साफ पानी से धो लिया है। मटन आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। और मटन के हिसाब से आधा केजी प्याज है, जिसे हमने इस तरह से काट ली है। तो सबसे पहले इसके लिए मसाले तैयार कर लेंगे। तो एक छोटा वाला मिक्सर जार में 20 से 25 लहसुन की कलियाँ लेंगे, दो इंच अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच हरी मिर्च, एक चम्मच काली मिर्च, दो चम्मच जीरा और थोड़ा सा पानी डालकर महीन पेस्ट बना लेंगे। अब इधर एक कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। अच्छे से धुएंदार गरम कर लेना है। अगर आपको यहाँ तेल कम लगे तो चार बड़ा चम्मच डाल लीजिएगा। तेल गरम होने पर इसमें दो तेज़पत्ता तोड़कर डालेंगे। कुछ खड़े मसाले डालेंगे, एक चम्मच जीरा, तीन हरी इलायची, छः से सात लौंग, कुछ दालचीनी के टुकड़ा। कुछ सेकेंड इसे पकने दें, फिर इसमें प्याज डाल दें और प्याज हमें अच्छे से फ्राई करना है और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसे हम पाँच से छः मिनट तक भून लेंगे। जब प्याज अच्छे से भून जाएगा तब इसमें हम मटन डालेंगे और मटन डालने के बाद चार से पाँच मिनट पकने देंगे। बीच बीच में चलाते भी रहना है। पाँच से छः मिनट पकाते हुए इसे हो गया है। जो हमने मसाले पीस कर तैयार किया था, इसे डाल देंगे और जार में थोड़ा सा पानी डालकर मसाले में ही डालेंगे ताकि मसाला वेस्ट ना हो। साथ में ही एक से डेढ़ चम्मच नमक जाएगा मटन के हिसाब से और एक चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम क्या करेंगे, सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर रुक रुक कर 10 मिनट तक इसे हम भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, इन मसालों को जितना बढ़िया से भुनाई करेंगे उतना ही बढ़िया डिलीशियस मटन बनकर तैयार होगा। और एक बात, मसालों के साथ मटन भी अच्छे से पकते जा रहा है तो बाद में उतना पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस तरह से मसालों के साथ आप अच्छे से मटन को भून लीजिए। तो मसाला जब अच्छे से मटन के अंदर चला जाता है और खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने 10 मिनट तक भून ली है। तो सभी भुना हुआ मटन कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए, अब यहाँ पर डालेंगे पानी। तो एक से डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। आपको जैसा ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर चार से पाँच सीटी लगा लेंगे।
तो पाँच सीटी हो गए हैं। तो देखिए हमारा टेस्टी और डिलीशियस mutton curry बनकर तैयार है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। तो देखिए कितना लाजवाब है, आप देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस हमारा मटन बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ।